किसी ने पूचा है फ्लाइट में कान सुन क्यों हो जाते हैं और उसमें दर्द क्यों होता है और इसका इलाज क्या है तो फ्लाइट में जब भी हम बैठते हैं टेक ओफ और लैंडिंग के वक्त खास करके कानों में बहुत जादा दर्द होता है और हर दूसरे बंदे को बच्चे को बुड़े को हरे को होता है उसका एक ही कारण होता है कि जो फ्लाइट का कैबिन होता है उसमें प्रेशर भरा ज होता है तो वह प्रेशर हमारे कानों में भी कानों के पर्दों को अंदर की तरफ धकयलता है जिसके वज वज़ाश से बहुत दर्द होती है कई लोगों के टो कानों के पर्दे मैंने सुन और भी नीखलना ओन चीरू हो जाता है और मेरे खियाल से उन इसका हल है आप अपने साथ एक टौफी या च्विंगम रखो टौफी को अगर आप चूसेंगे ना तो जैसे ही आपके कोई भी चूसने के बाद जो लिक्विड अंदर जाता है उससे थोड़ा सा कानों के प्रेशर में राहत मिलती है दूसरा आप क्या कर सकते हैं च्विंग खीचते हैं तो हमारे कानों का और हमारा जो प्रेशर है वो थोड़ा बैलन्स में होता है उससे कानों को थोड़ी राहत फील होती है उसके इलावा आप क्या कर सकते हो हमें ये चीज़ as a flight attendant बताई जाती थी तो आपने ये step करने हैं जो मैं अभी आपको बताने वाली हूँ उसके बाद जो हवा आपने अंदर ली है उसको आपने नाक के द्वारा बाहर निकालने की कोशिश करनी है लेकिन आप उसको actually बाहर नहीं निकाल रहे जब मू और नाक बंद होगा और हवा को आप बाहर निकालने की कोशिश करोगे तो वो अपना रस्ता बनाके कानों के प तो आपने देखा जैसे मैं नाक और मुख को बंद करके जब प्रेशर बाहर निकालने की कोशिश करती हूँ तो मेरे कान हिल रहे हैं देखो आप आपने ये मुवमेंट नोटिस की तो इससे जो प्रेशर है वो एकुलाइज हो जाता है और लोगों को काफी रहत मिलती है अगर आपको लगता है कि कानों का प्रेशर आपका वर्स हो रहा है बहुत ही शाप पेन आ रहा है तो क्रू मेंबर्स को इंफर्म कर दे और फ्लाइट से उतरने के बाद डॉक्टर्स को मिलना ना भूले क्योंकि ये बहुत ही सीरियस बात हो सकती है I hope this will help